संगम विहार के हमारे भाइयों बहनों और बच्चों भी, जब मैं कहता हूँ भाइयों बहनों तो बच्चे सोचते हैं ये मंत्री कैसा है, हमारे तो बारे में बात ही नहीं कर रहा। तो भाइयों बहनों बच्चों सबको बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत सबका सम्मान। आज बड़ा अच्छा लगा यहाँ आप सबको देख के, इतने खुशमिजाज खुशनुमा चेहरे दिख रहे थे, सब तरफ मुस्कुराहट ही मुस्कुराहट है, सब लोग खुश हैं। खुश हैं कि नहीं है सब? खुश हो ना? ये हमारे, मुझे मुख्यमंत्री जी ने भेजा है, हमारे पार्षद भी बैठे हैं, हमारे पार्टी के और साथी भी बैठे हैं। ये विधायक जी ठीक काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? ये dinesh mohaniya जी ठीक विधायक हैं? यही पूछने भेजा है। थोड़ा बहुत काम वाम कर रहे हैं कि वैसे ही टाइम पास कर रहा है? वैसे मैं संगम विहार में 2-3 साल पहले भी आया था, 5 साल पहले भी आया था जब वोट मांगने। अब मेरे को इतनी बार नहीं आता, मेरे को समझ नहीं आया किधर को थी। एक मीटिंग रखी थी, किधर थी भाई? के ब्लॉक में मीटिंग थी और इधर से निकल कर गए थे। सारी की सारी सड़कें टूटी पड़ी थी 5 साल पहले। याद है 5 साल पहले का नजारा? आज मैं जब यहां से संगम विहार में अंदर से घुसा तो दिल को देख के बड़ी तसल्ली हुई कि 5 साल पहले जो सड़कें सड़ी पड़ी रहती थी वो आज चमचमा रही हैं। अभी मैं रास्ते में गाड़ी इधर उधर को फंस रही थी तो किसी से पूछा, ये एक गली जो मेन है जिससे आ रहे थे, कि भाई ये खुद ही पड़ी है, कि जी पानी की पाइपलाइन डलवाई है उधर। जहां पर पानी की पाइपलाइन नहीं थी। संगम विहार Delhi की सबसे बड़ी कच्ची कॉलोनी है। कच्ची कॉलोनियों में सड़कें नहीं बनवाते थे ये लोग पहले, कहते थे कच्ची है जब, ये कहते थे, लोग कहते थे नाली बना दो, कहते थे कच्ची है जी पक्की हो जाएंगी तो नाली बनाएंगे। फिर लोग कहते थे कि जी कुछ सीवर डलवा दो, पानी की लाइन डलवा दो, पानी के लिए कहते थे कि जी कच्ची है करवाएंगे। ये अरविंद केजरीवाल जी ने बोला एक कच्ची पक्की का खेल खेलना बंद करो, लोगों को सड़क चाहिए, नाली चाहिए, सड़क और नाली बना के दो। आज उसी का नतीजा है कि सारी की सारी इसलिए बन रही है कि अरविंद केजरीवाल जी ने कहा, मुख्यमंत्री जी ने, वो डीडीए को करना होता है कच्ची पक्की का थोड़ा सा खेल, वहां भेजा, हमने प्रस्ताव बना के भेजा 2015 में, बोले तब तक ये करके दो, तब तक हम अपनी सड़कें पक्की कर लेते हैं, तब तक हम नालियां पक्की कर लेते हैं। तो आज नालियां पक्की हो गई, आज सड़कें पक्की हो रही हैं। और बाकी सरकार ठीक काम कर रही है कि नहीं? पीछे बताओ, ये आगे वाले तो अपने कार्यकर्ता ही हैं।
दिल पीछे तक लग रहा है कि नहीं लग रहा काम कर रही है? अब देखो स्कूल ठीक हो गए, बहुत हद तक ठीक हो गए। सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं बच्चे, पढ़ते हैं भाई? सरकारी स्कूल वाले हो, पढ़ाई ठीक हो रही है? पढ़ाई बढ़िया हो रही है। इसकी कान खिंचाई होती होगी तभी कह रहा है। पहले टीचर बाहर, बच्चे बाहर, टूटा फूटा सरकारी स्कूल। आज सबसे बढ़िया सरकारी स्कूल Delhi के सरकारी स्कूल है। लोग प्राइवेट से भी लेके आ रहे हैं अपने बच्चों को। बिजली सस्ती हो गई, सड़कें बढ़िया बन गई। अब असली चीज है जो 2015 में केजरीवाल जी ने भेजा था। अब इसमें मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये बीजेपी वाले चारों तरफ जो दिनेश भाई कह रहे थे ढोल बजाते घूम रहे हैं जी, हमने जी पक्की करवा दी कॉलोनी, पक्की करवा दी। पक्की कॉलोनी का मतलब क्या होता है? 2 मिनट रुक जाते हैं ऊपर वाले की उसमें। बड़ा शुभ मुहूर्त है। लोग कहते हैं कि जब कोई अच्छे काम पे बात करो और ऊपर वाले की बात हो जाए तो फिर काम पूरा हो जाता है। जैसे ही मैंने कच्ची कॉलोनी की बात शुरू की, मस्जिद से नमाज की आवाज आ गई, फिर तो मान के चलो चीजें तो होंगी, हमारी गलियां भी बनेंगी, ऊपर वाले की मेहर है, नहीं ऊपर वाले की मेहर है। मैं ये कह रहा था कच्ची कॉलोनी को पक्की करने का मतलब क्या है? अब अच्छे स्कूल हो गए और कोई आपको कहता कि जी वेबसाइट का नंबर ले लो, आपका बच्चा पढ़ लेगा। ये वेबसाइट के बच्चे पे नंबर पे बच्चा पढ़ेगा, वेबसाइट के नंबर पे बच्चा पढ़ेगा, या बच्चे को बढ़िया स्कूल मिलेगा तब पढ़ेगा, स्कूल जाएगा तब पढ़ेगा ना। वो सड़क बनवाई। अब dinesh mohaniya जी कहते हैं वेबसाइट पे अप्लाई कर दो, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, सड़क पक्की हो गई। ये वेबसाइट के नंबर से सड़क पक्की होती है क्या?
तो वेबसाइट के नंबर से कच्ची कॉलोनी पक्की कैसे हो जाएगी? ये बीजेपी वाले कह रहे हैं जी कॉलोनी का ना एक वेबसाइट बनाएंगे, उस पर रजिस्ट्रेशन कर देना, उससे पक्की हो जाएगी। आज मैं यहां संगम विहार में खड़े होकर कह रहा हूं कि कच्ची कॉलोनी को पक्की कॉलोनी करने का मतलब होता है हाथ में रजिस्ट्री के कागज आना। अगर हाथ में रजिस्ट्री के कागज नहीं आए तो वेबसाइट नंबर एक धोखा है। शीला दीक्षित जी भी आती रही हूं, प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले लो। आज भी प्रोविजनल सर्टिफिकेट का हम अचार डाल रहे हैं, पड़े हुए हैं किसी कोने में। जब तक एक एक मकान का, और मकान नहीं एक एक फ्लोर की रजिस्ट्री हाथ में ना आ जाए, तब तक कच्ची कॉलोनी का पक्की होना कोई मतलब नहीं होगा। वैसे सड़क बनवा दी, नाली बनवा दी, सुविधाएं आ गई, लाइट लग गई, सारी चीजें हो जाएंगी। लेकिन ये जो बीजेपी वाले अफवाह फैलाते घूम रहे हैं कि जी हम पक्की करवा रहे हैं, पक्की करवा रहे हैं, इनके धोखे में मत आना। वेबसाइट नंबर धोखा है। अगर पक्की कॉलोनी होनी है तो हमारे हाथ में रजिस्ट्री चाहिए, वरना सड़क तो dinesh mohaniya ने पक्की करवा दी, नाली तो अरविंद केजरीवाल जी ने और dinesh mohaniya ने पक्की करवा दी। अब तो हमें रजिस्ट्री चाहिए। यहां जितने लोग बैठे हैं मकान बेचने के लिए नहीं बैठे, यहां इसलिए बैठे हैं कि अगर अपने अगले पीढ़ी को कुछ देके जाएं तो कम से कम 4 रजिस्ट्री के कागज तो हाथ में पकड़ा के जाएं। हमारे बालक बड़े हों, कम से कम ये तो कह सकें भाई हमारे पापा ने, मम्मी पापा ने हमारे लिए ये मकान पक्का करवाया था, रजिस्ट्री करवाई थी, रजिस्ट्री के कागज तो देके जाएं उनको। वो रजिस्ट्री के कागज के बिना पक्की कॉलोनी होने का कोई मतलब नहीं है। तो आज मैं कहना चाहता हूं बीजेपी को, और आपको भी कहना पड़ेगा, ये ढोल नगाड़े बजाते हुए आए तो पूछो वेबसाइट नंबर दे रहे हो कि रजिस्ट्री दे रहे हो? अगर वेबसाइट नंबर दे रहे हो तो कह देना वेबसाइट नंबर। बताओ धोखा है कि नहीं है? वेबसाइट नंबर, जोर से बोलो, वेबसाइट नंबर, वेबसाइट नंबर। पक्की रजिस्ट्री चाहिए, पक्के कागज चाहिए। अगर रजिस्ट्री के कागज नहीं दे सकते हो तो झूठ बोलना बंद करो।
अगर रजिस्ट्री नहीं करवा सकते हो तो झूठ बोलना बंद करो। अरविंद केजरीवाल जी ने पिछले 5 साल में खूब मेहनत करी है कच्ची कॉलोनियों की जिंदगी बदलने पे। उसको बेकार में अब ये चुनाव आए हैं, जैसे 2009 में शीला जी 4 कागज लेके आई थी, लो जी प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले लो, और उसके बाद हमें पता चला इस पे क्या लिखा हुआ है, 400 नंबर कॉलोनी। अब 400 नंबर कॉलोनी तो हमको पहले से पता था 400 नंबर कॉलोनी है। इस फ्लैट की रजिस्ट्री हुई कि नहीं हुई, हमें तो इस फ्लैट की रजिस्ट्री के कागज चाहिए, इससे कम में नहीं मानेंगे। तो अगर बीजेपी सरकार को कुछ करना है तो कॉलोनियों की रजिस्ट्री करके दे, और ये बीजेपी क्रेडिट लेना बंद करे। चारों तरफ ढोल नगाड़े बजा के, पोस्टर लगा के कच्ची कॉलोनियों को पक्की कर दिया, कच्ची को। जब तक किसी भी कॉलोनी को पक्की मत मानना जब तक हाथ में रजिस्ट्री ना आ जाए, नहीं तो कागज और वेबसाइट नंबर तो हमने बहुत देख लिए। अपने बच्चों को अगर कुछ दे के जाना चाहते हो तो पक्के मकान के कागज दे के जाना, उससे कम में काम मान मत लेना। आज यही कहने आया था, बहुत लंबी बात नहीं करूंगा, आप भी बहुत देर से बैठे हो, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आपने बता दिया है dinesh mohaniya बढ़िया विधायक है, काम करते हैं, और काम यहां नहीं कि यहीं मैं आऊं और कह दिए, मैंने तो देखा है वहां से यहां तक कम से कम 10 किलोमीटर अंदर आया हूं, 10 किलोमीटर तक अलग अलग गलियां सड़कें खूब बनी दिखी हैं, दिल खुश हो गया आज। 5 साल पहले जो संगम विहार का नजारा देखा था उससे दिल खुश हो गया। आज सस्ती बिजली मिल रही है, सरकारी स्कूल अच्छे हो गए, मोहल्ला क्लिनिक अच्छे हो गए, कच्ची कॉलोनियों में सड़कें बन गई, लाइटें आ गई। बस फरवरी में वोट दे देना सारे के सारे, फरवरी में वोट दे देना। ये जो बच्चे जिनको पढ़ाना शुरू किया है ना अभी स्कूलों में अच्छे, इनको कुछ अफसर अफसर भी बनाना है, इनको बड़ा आदमी भी बनाना है अभी। ये 5 साल में ऐसा नहीं हो जाएगा, पढ़ लेंगे पूरा हो जाएगा। ये लड़कियां जो स्कूल में जाती हैं अभी, इनको कल को बड़ी बड़ी जगह नौकरियां भी तो करनी है, वो हम ही करवा पाएंगे। अरविंद केजरीवाल जी अगर नहीं रहे, ये बीजेपी वाले या कांग्रेस वाले आ गए तो सबसे पहले, क्योंकि इनके तो बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल चलते हैं, सबसे पहले स्कूल बंद करवाएंगे ये। नोएडा में और गुड़गांव में देख लो, बीजेपी की सरकार है, कौन से स्कूल खुलवा रखे हैं इन्होंने सरकारी, सबके नेताओं के स्कूल हैं। तो इन प्राइवेट स्कूल वालों के चक्कर में मत पड़ना, ये पार्टियां प्राइवेट स्कूल वालों की पार्टियां हैं। प्राइवेट स्कूलों को फीस नहीं बढ़ाने दी अरविंद केजरीवाल जी ने, और सरकारी स्कूलों को प्राइवेट स्कूलों जैसा करके दिखा दिया। वापस कह रहा हूं, धोखा दिवस मना रहे हैं आज इस बात का कि बीजेपी धोखा दे रही है, बार बार लोगों को कह रही है हमने पक्की करवा दी, हमने पक्की करवा दी, अभी हुई नहीं है। जब तक एक एक घर की, एक एक फ्लोर की, एक एक फ्लैट की पक्की रजिस्ट्री के कागज हाथ में ना आ जाए, मान मत जाना। भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।